सारे संसार में मुख्य तौर पर जाट के दो ही रूप रहे हैं, किसान और सैनिक। इन दोनों ही कार्यों से जाट के चरित्र का निर्माण हुआ है। बुद्धिजीवियों ने जाट को परिभाषित करने के लिए अंग्रेजी में इसको इस प्रकार संधि छेद किया है। जे का अर्थ जस्टिस, ए का अर्थ एक्शन, टी का अर्थ ट्रूथफुल। इन तीनों गुणों के मिलने पर संपूर्ण जाट कहलाता है। किसान ईश्वर नाम को प्रस्तुत करने वाला गुण है और यह विडंबना ही रही है कि ईश्वर की विपदाओं को सबसे अधिक इसी ने झेला है, लेकिन इंसानी अत्याचार या सामाजिक व्यवहारिक ढांचे से अत्याचारों में घिरा है। सैनिक इंसानी अत्याचार व हमलों को घोर प्रतिवादी रहा है, लेकिन अनुशासन प्रियता के साथ साथ विजय उसके जीवन का अंतिम लक्ष्य रहा है। किसान और सैनिक दोनों ही कार्य अकेले न होकर एकजुट व संगठित होकर करने वाले रहे, इसलिए एकजुटता से ही जट और जाट कहलाए। इसी कारण जाट का चरित्र जस्टिस एक्शन ट्रूथफुल बना तथा इसी बल पर इस कौम ने प्राचीन समय में संसार की बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ लड़ी और लगभग दो तिहाई संसार पर राज्य किया। अन्य जातियों ने जाटों के गाँव में रहकर उन्हीं की मेहनत पर अपने पेट पाले थे, इसलिए केवल मात्र जाट कौम को ही देवता अर्थात जाट देवता कहा जाता है। साथ ही जाटों से जुड़ी एक कहावत मशहूर है कि आगे सोचे दुनिया और पीछे सोचे जाट, यानी दुनिया के दूसरे लोग तो करने से पहले सोचते हैं, पर जाट करने के बाद सोचता है। जाट के अंदर ईमानदारी कूट कूट कर भरी होती है, इसलिए केवल जाट ही एक ऐसी कौम है जिसमें पिता मरने से पहले अपने पुत्र को बताता है कि किस किस का कितना कर्ज चुकाना है। इस बात को हम एक और प्रसंग में साबित करना चाहते हैं जो इस प्रकार है। सन 1977 में चौधरी चरण सिंह एक विशाल रैली को पलवल हरियाणा में संबोधित कर रहे थे। उन्होंने उस सभा में ऐलान किया था कि मेरा बेटा अजीत सिंह विदेश में पढ़ाई कर रहा है और उसने गरीबी नहीं देखी। अगर कभी ज़िंदगी में मेरे मरने के बाद वह आपसे वोट मांगने आए तो उसे वोट मत देना, क्योंकि वह आपका भला नहीं कर सकता। ऐसा आज तक किसी और जाति के किसी भी नेता और राजनेता ने नहीं कहा और भविष्य में भी इस बात की संभावना बहुत कम है। Swami Dayanand महाराज आर्य समाज के संस्थापक ने जाट को जाट देवता कहकर अपने प्रसिद्ध ग्रंथ सत्य प्रकाश में संबोधन किया है। देवता का अर्थ है देने वाला। उन्होंने कहा कि संसार में जाट ऐसे पुरुष हो तो ठग रोने लग जाएगा।